नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिवम और मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel superior auto के अंदर। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे all new MG Z S E V facelifted version के बारे में। यहाँ पे आपको टोटल दो वेरिएंट्स मिल जाते हैं, एक आता है एक्साइट, इसका जो बेस वेरिएंट है, और ये जो आप देख रहे हैं इसका top of the line variant है एक्सक्लूसिव, जिसका एक शोरूम प्राइस है 25.88 लाख रुपीज़। ये फेसलिफ्टेड वर्जन के अंदर काफ़ी सारे आपको यहाँ पे कॉस्मेटिक चेंजेस मिलते हैं, साथ ही आपको चेंजेस मिल जाते हैं इसकी बैटरी के अंदर। सो, जो भी आपको कंप्लीट चेंजेस मिलते हैं उसके बारे में आज हम कंप्लीट डिटेल्ड Walkaround करने वाले हैं। Starting with the headlamps, full LED Hawkeye headlamps मिलते हैं आपको यहाँ पे, एलईडी डीआरएल मिल जाएगा, साथ ही मिलता है आपको यहाँ पे टर्न इंडिकेटर और एक काफ़ी फ्यूचरिस्टिक इलेक्ट्रिक ग्रिल मिलती है। एमजी का लोगो मिलता है सेंटर में, नीचे आ जाता है फ्रंट कैमरा एंड यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं इस MG ZS EV को। यहाँ पे आपको मिलता है फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट एंड लोअर ग्रिल के ऊपर मिल जाती है आपको को सिल्वर इंसर्ट्स। सेंटर में आपको मिलता है एक सेंसर। यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा, जिसके अंदर आपको डीसी फास्ट चार्जर के थ्रू 80% चार्ज कर सकते हैं इसको 60 मिनट्स के अंदर। साथ ही एसी फास्ट चार्जर के थ्रू आप इसको चार्ज कर पाएंगे 8 से 9 घंटे के अंदर। फ्रंट में आपको काफ़ी अच्छे वाइपर्स मिल जाते हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी यूज़ की गई है वाइपर्स की। आइए चलते हैं इसकी साइड प्रोफाइल की तरफ। ऑल दो साइड से बहुत ज़्यादा मेजर चेंज आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाले हैं, बस जो आपको यहाँ पे चेंजेस मिलेंगे वो मिलते हैं इसके नए एलॉय डिज़ाइन का। बाकी डायमेंशंस की बात करी जाए तो आपको यहाँ मिलेगी 4.3 मीटर की लेंथ, 1.8 मीटर की विड्थ एंड 1.64 मीटर की हाइट। 2.58 मीटर का व्हील बेस मिल जाएगा आपको यहाँ पे। बात करें कलर ऑप्शंस की, आपको यहाँ मिलता है white colour, black colour, red colour and grey colour. चलते हैं इसके एलॉयज़ की तरफ। यहाँ पे आपको मिलता है R seventeen Tomahawk hub design alloy with dimension of 215 55 R seventeen. Front में आता है मैकफर्सन स्ट्रट का सस्पेंशन, इलेक्ट्रिक की बैजिंग मिलती है साइड में। और ये आप देख रहे हैं इसके O R V M with turn indicator, heated O R V Ms मिलते हैं आपको यहाँ पे। फोल्डेबल एडजस्टेबल मिलेंगे ये। सेंटर में आपको सेंसर मिलता है for lane change assist, electronic stop signal. ऊपर आ जाता है सनरूफ, पैनोरामिक सनरूफ मिलेगा आपको यहाँ पे विद सिल्वर रूफ रेल्स। पीछे आ जाता है शार्क फिन एंटेना। क्रोम मिलेगा आपको यहाँ पे विंडो बेल्ट लाइन के ऊपर, दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ मिलता है आपको request sensor chrome door handles के साथ। पीछे आ जाता है टॉर्जन बीम का सस्पेंशन। चारों तरफ आपको मिलेगी यहाँ पे ब्लैक क्लैडिंग, साइड में आ जाते हैं ग्रे इंसर्ट्स। और यहाँ पे मिलती है आपको एमजी की तरफ से ई शील्ड, जहाँ पे आपको मिल जाएगी 5 साल की अनलिमिटेड वारंटी, 5 ईयर का road assistance and 5 labour free services. साथ ही आपको यहाँ पे 8 साल की वारंटी मिलेगी बैटरी के ऊपर। पीछे आपको मिल जाएंगे एलईडी टेल लैम्प्स, दिखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। टर्न इंडिकेटर मिल जाएगा आपको यहाँ पे, ZS EV की ब्रांडिंग।
एम जी का लोगो मिलता है सेंटर में। इधर जाता है इंटरनेट इनसाइट की बैजिंग। रियर डिफॉगर मिलेगा, high mount stop lamp, shark fin antenna. नीचे आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। एंड पीछे का बम्पर डिज़ाइन भी थोड़ा सा इन्होंने चेंज किया कॉस्मेटिक। ये मिलता है रिवर्स पार्किंग कैमरा। नीचे आपको फुल अंडर बॉडी प्रोटेक्शन मिलती है, जिससे आपकी बैटरी काफ़ी सेफ रहने वाली है। आइए खोलते हैं इसके बूट को। इसकी आप ओपनिंग चेक करिए, काफ़ी प्यारी लगती है ओपनिंग। एंड यहाँ पे आपको मिलता है काफ़ी बड़ा एक बूट स्पेस 470 लीटर्स का। काफ़ी अच्छी फिट एंड फिनिश है बूट के अंदर भी। आपको यहाँ पे लाइट ऑफर कर दी जाती है। नीचे आ जाता है इसका अलॉय व्हील। एंड गाइज अगर आप बिलोंग करते हैं Uttarakhand या उसके आसपास के रीजन से तो आप कनेक्ट कर सकते हैं MG Motors Dehradun showroom की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल मेंशन की है मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर, make sure to check that out. ऊपर मिल जाती है पार्सल ट्रे, सिक्सटी फोर्टी की स्प्लिट सीट्स मिलेंगी, तो आप एक्सटैंड कर सकते हैं यहाँ पे इसके बूट स्पेस को। आइए बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स के बारे में। तो आपको यहाँ पे मिलते हैं एक्सपीरियंस एडवांस सेफ्टी फीचर्स, जैसे कि blind spot detection, lane change assist, rear cross traffic alert. साथ ही मिल जाता है आपको यहाँ पे six air bags, three sixty degree camera, A B S, E B D, brake assist, emergency stop signal मिलेगा। एंड यहाँ पे आपको मिलती है I smart connected car features, जिसके अंदर मिल जाएगा आपको डिजिटल ब्लूटूथ की live location tracking, remote AC control, speed camera alert, low battery voice alert. काफ़ी सारे आपको यहाँ पे कार कनेक्टेड फीचर्स मिल जाएंगे। और ये देख सकते हैं आप इसका चार्जर, जिसके थ्रू आप चार्ज कर सकते हैं अपनी MG ZS EV को। चलते हैं पैसेंजर साइड डोर की तरफ। यहाँ पे मिलता है आपको क्रोम डोर हैंडल्स, काफ़ी अच्छी फिट एंड फिनिश है डोर्स की, without any doubt. Full black आपको यहाँ पे स्पोर्टी कलर मिलेगा डोर्स के ऊपर। नीचे आ जाता है स्पीकर, यहाँ पर आपको स्टोरेज स्पेस मिलती है थोड़ी। यहाँ मिलती है लेदर अपहोल्स्ट्री, डोर हैंडल मिल जाएगा सिल्वर कलर के अंदर। और आप चेकआउट कर सकते हैं इसकी सीट्स। यहाँ पे आपको मिलती है लेदर अपहोल्स्ट्री, काफ़ी अच्छी स्टिचिंग यूज़ की एमजी ने। पीछे आपको मिलेगा एडजस्टेबल हेडरेस्ट, सेंटर में आर्मरेस्ट के ऊपर आपको मिलेगा बॉटल होल्डर, एंड सेंटर में आपको मिल जाता है रियर एसी वेंट्स। इसके नीचे आपको चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा, एक मिलता है यूएसबी का पोर्ट और एक आ जाता है टाइप सी का पोर्ट। आइए स्टेप इन कर लेते हैं। और मेरी हाइट है फाइव सेवन, आप चेकआउट कर सकते हैं इसका लेग स्पेस। पीछे आपको पॉकेट्स मिलेंगी सीट के पीछे। और ये है इसका इंटीरियर। बाकी आगे जाके हम डिटेल में बात करेंगे, मेक श्योर आप बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। ऊपर आपको मिलेगा पैनोरामिक सनरूफ, साइड में आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है, ऑल्दो पीछे कोई लाइट नहीं दी गई है यहाँ पे।
चलते हैं ड्राइवर साइड डोर की तरफ। यहाँ पे मिलता है आपको request sensor. All and all quality की बात करें, टॉप नॉच क्वालिटी यूज़ की गई है M G Z S E V के अंदर। देख सकते हैं आप इसका ड्राइवर साइड डोर। नीचे आपको मिलेगा स्पीकर, टोटल चार स्पीकर आते हैं यहाँ पे। स्टोरेज स्पेस मिलेगी, पावर विंडो का बटन मिलेगा यहाँ पे। यहाँ पे मिलती है आपको लेदर लॉक अनलॉक करने का बटन। और देख सकते हैं आप इसका premium leather wrap dashboard. Six way power adjustable seats मिलती हैं यहाँ पे। कुशनिंग आप चेकआउट कर सकते हैं, बहुत अच्छी कुशनिंग यूज़ की है एम जी ने। नीचे आ जाता है acceleration brake pedal, left side मिलेगा आपको race pedal. This is for the bonnet opening. यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं इसकी हेडलाइट्स। एंड देख सकते हैं आप इसके एसी वेंट्स, काफ़ी अच्छे डिज़ाइन में एसी वेंट्स यूज़ किए एम जी ने। और ऐसी कुछ यहाँ पे की मिलेगी, लॉक अनलॉक करने का बटन मिलता है, साथ ही मिलता है आपको बूट ओपन करने का button. Starting with the steering, नीचे आपको मिलती है एडजस्टमेंट। यहाँ पे दी गई है सिर्फ टिल्ट एडजस्टमेंट, टेलीस्कोप आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं इसके मीडिया को। सेंटर में आता है एम जी का लोगो, यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं इसकी एम आई डी को। और ये है वाइपर कंट्रोल। लेफ्ट साइड मिलेंगे आपको हेडलाइट और क्रूज कंट्रोल करने का बटन, यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं इसको। स्टार्ट स्टॉप बटन मिलेगा। और ये इसका एलईडी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, काफ़ी अच्छी आपको फिट एंड फिनिश मिलती है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। यहाँ से हम ब्राइटनेस भी एडजस्ट कर सकते हैं। Motor speed, voltage, current journey, accumulated total. Left side मिलेगा आपको स्पीडोमीटर, राइट साइड मिलेगा आपको बैटरी का मीटर। यहाँ से हम ब्राइटनेस लो, हाई, मीडियम कर सकते हैं। काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी आपको यहाँ पे। ऊपर अगर हम क्वालिटी की बात करें, आपको यहाँ पे फुल लेदर रैपिंग मिलती है, काफ़ी सॉफ्ट टच मटेरियल यूज़ किया है। इधर आ जाता है इसका एसी वेंट एंड सेंटर में आपको दो एसी वेंट्स मिल जाते हैं। और ये है 10.1 इंच का इंफोटेनमेंट स्क्रीन जो सपोर्ट करती है एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले, गाना ऐप की कनेक्टिविटी। साथ ही मिल जाता है आपको यहाँ पे बैटरी इन्फॉर्मेशन। यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं नियरेस्ट चार्जिंग स्टेशन, कितनी सी ओ टू सेव किया आपने पूरे साल में, टेम्परेचर। साथ ही आप यहाँ से चेंज कर पाएंगे थीम्स, काफ़ी सारे थीम्स मिलते हैं आपको यहाँ पे। थीम स्टोर से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं थीम्स को। एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले मिलेगा। साथ ही मिलता है वॉइस कमांड असिस्ट।
आइए चेकआउट कर सकते हैं इसके 360 डिग्री कैमरा को। कुछ ऐसी क्वालिटी मिलती है कैमरा की। यहाँ से आप व्यू चेंज कर पाएंगे। यह आ जाता है इसका नेविगेशन। एंड नीचे आपको मिलता है होम स्क्रीन का बटन, पावर का बटन एंड एसी के कंट्रोल। चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा आगे, एक टाइप सी का पोर्ट आता है, यूएसबी पोर्ट एंड एक 12 वोल्ट का पावर सॉकेट। थोड़ी स्टोरेज स्पेस मिलती है आगे। यहाँ से हम एडजस्ट कर सकते हैं इसकी बैटरी को और मोड को। Reverse neutral drive, gear selection मिलता है यहाँ पे। इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक मिलेगा। यहाँ पे आ जाते हैं बॉटल होल्डर। आर्मरेस्ट के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छी स्पेस मिलती है। यहाँ पे मिलती है आपको लेदर स्टिचिंग। डैशबोर्ड के अंदर भी आपको ठीक ठाक स्पेस मिल जाएगी। ऊपर आ जाता है इसका O R V M, manual O R V M मिलेगा। यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं इसके सनरूफ को। वैनिटी मिरर पे आपको लाइट ऑफर नहीं की गई है यहाँ पे। सो गाइज ये था MG ZS EV का इंटीरियर। आइए खोलते हैं इसके बूट को और बात करते हैं इसके मोटर स्पेसिफिकेशंस के बारे में। यहाँ पे आपको मिलती है इलेक्ट्रिक मोटर 50.3 किलोवाट आवर की, जिसके थ्रू आपको ZS EV की रेंज मिल जाती है 461 किलोमीटर के अराउंड। मैक्स पावर की बात करें तो 176 PS की मैक्स पावर मिलती है एंड मैक्स टॉर्क मिलती है आपको यहाँ पे 280 न्यूटन मीटर की। सिर्फ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलेगा आपको MG ZS EV के अंदर और आप चेकआउट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी आपको यहाँ प्रोटेक्शन दी गई है। सो गाइज ये था MG ZS EV का एक complete detailed Walkaround video. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह हम मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। Till then take care and stay connected.